पंजाबी सिंगर sidhumoosewala के हत्या का मास्टरमाइंड गैंगस्टर गोल्डी बराड़ एक बार फिर से चर्चा में है। गोल्डी बराड़ ने इस बार विदेश में यानी रसिया में अपने विरोधी गैंग के बदमाश यानी नीरज बवाना, भुप्पी राणा गैंग के बदमाश की हत्या कर दी है और अब सोशल मीडिया पर एक बार फिर से गैंगस्टर गोल्डी बराड़ ने इस हत्याकांड की जिम्मेदारी ली है। देखिए, काफी लंबे वक्त के बाद गैंगस्टर गोल्डी बराड़ एक बार फिर से चर्चा में आया और एक बार फिर से उसने उसी तरह से हत्याकांड को अंजाम दिया जब sidhumoosewala की हत्या के बाद विदेशों में वो अपने विरोधी गैंग के बदमाशों की हत्याएं कर रहा था। तो कौन गैंगस्टर है जो मारा गया है गोल्डी बराड़ के हाथों पे? वो भुप्पी राणा गैंग का बताया जा रहा है, सोशल मीडिया पर जिम्मेदारी ली जा रही है, लेकिन अब उसका रिएक्शन क्या हो, कुछ हो सकता है और क्या कुछ इसकी बारीकियां हैं, क्या कुछ पूरी कहानी है, बताएंगे आपको विस्तार से। इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा दोस्तों। नमस्ते, मेरा नाम है देवनाथ और आप देख रहे हैं रोजाना की तरह BDF NEWS की क्राइम सीरीज का लाइव। दरअसल गोल्डी बराड़ इस वक्त अमेरिका में छिपा हुआ है, जिसे सरकार ने मौजूदा दौर पर आतंकवादी घोषित कर रखा है। उसने रूस में एक गैंगस्टर की बेरहमी से हत्या करवा दी है। पंजाबी सिंगर sidhumoosewala की हत्या का मास्टरमाइंड गोल्डी बराड़ कहा जाता है। उसने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में दावा किया है कि उसने अपनी गैंग की मुखबिरी करने वाले अजय राणा की रूस में बेरहमी से हत्या करवाई है। अपनी पोस्ट में गोल्डी बराड़ ये दावा कर रहा है कि कुख्यात गैंगस्टर भुप्पी राणा, जो उसका धुर विरोधी भी है, उसने अपने गैंग के एक सदस्य अजय राणा को मुखबिर बनाकर गोल्डी के गैंग में एंट्री करवाई थी। अब अजय राणा नाम का जो व्यक्ति है जो मारा गया है, वो गोल्डी बराड़ के करीबियों के साथ घुल मिल चुका था और गोल्डी बराड़ समेत उसके गैंग के मेंबर्स की लोकेशन और एक्टिविटी को ट्रैक करने लगा था। इस पोस्ट में गोल्डी बराड़ ने यह भी दावा किया है कि अजय ने उसकी गैंग में एंट्री की और पुलिस को लगातार मुखबिरी देता रहा, जिससे उसके कई प्लान फेल हो चुके हैं। गोल्डी बराड़ के मुताबिक जो पोस्ट उसने किया है उसमें अजय राणा को रूस में उसके गैंग के लोगों ने बहुत ही बेरहमी से मारा है। इस गैंग ने सोशल मीडिया पर हत्याकांड के बाद अजय राणा की एक तस्वीर भी जारी की है। गोल्डी बराड़ दरअसल पंजाब का कुख्यात गैंगस्टर है, जिसने कनाडा में बैठकर ही पंजाबी सिंगर sidhumoosewala की हत्या करवाई थी। गोल्डी बराड़ भारत और कनाडा की एजेंसियों से इस वक्त वांटेड चल रहा है और फिलहाल अमेरिका के कैलिफोर्निया के सेफ हाउस में पनाह लेकर बैठा हुआ और वहीं से लगातार, चाहे वो पंजाब हो, दिल्ली हो, हरियाणा हो या फिर कनाडा हो, इन सब जगहों पर आपराधिक वारदातों को अंजाम दे रहा है। गोल्डी बराड़ लॉरेंस बिश्नोई गैंग के लोगों की दुश्मनी की वजह से अब भारत में नहीं बल्कि कनाडा, फिलीपींस और रूस तक में गैंग वॉर कर खून बहा रहा है। गोल्डी पाकिस्तान की मदद से भारत में आतंकवादी गतिविधियां भी करवाता है। वो कई हत्याओं और हथियारों की तस्करी जैसे होती है, इन सब में वो शामिल रहता है। यहाँ तक कि वो हत्याओं के लिए शार्प शूटर भी दिलवाता रहता है। गोल्डी बराड़ पहले क्रिमिनल कहा जाता था, लेकिन इसी साल केंद्र सरकार ने उसे आतंकवादी घोषित कर दिया था। अब साफ तौर से ये भी देखा जा रहा है कि गृह मंत्रालय ने जो नोटिफिकेशन जारी किया था उसमें कहा था कि गोल्डी बराड़ ने अभी कनाडा में पनाह ले रखा है। इससे एक तरह से भारत और कनाडा को भी कहीं ना कहीं घेरे में रखा गया है। और अब कनाडाई सरकार पर सीधा प्रेशर भी बना, बनाया गया था कि भारत में आतंक फैला रहे लोगों को उसे वापस लौटाया जाए या फिर शरण देने से पहले ही उन्हें मना कर दिया जाए। अब देखिए, इस गैंग वॉर की कहानी समझने की कोशिश कीजिए। तो गोल्डी बराड़ लॉरेंस बिश्नोई का खास आदमी कहा जाता है और लॉरेंस बिश्नोई का दुश्मन है नीरज बवाना, बम्बीहा गैंग। आ, या फिर हम जिस तरह से हमेशा बात करते हैं कि उत्तर भारत में दो सिंडिकेट हैं, एक का मुखिया बम्बीहा या नीरज बवाना और दूसरे का मुखिया लॉरेंस बिश्नोई। लेकिन हम अगर देखें तो भुप्पी राणा वो गैंगस्टर है जिसने sidhumoosewala की हत्या के बाद ये कसम खाई थी कि लॉरेंस बिश्नोई को दो दिन के अंदर मार देंगे। लेकिन लॉरेंस बिश्नोई तो जेल में है, तो उसे मारना तो बहुत दूर की बात है, क्योंकि उसके साथ उस वक्त सिक्योरिटी भी बहुत ज़्यादा होती थी और भुप्पी राणा भी जेल में है, तो उसे मारना इम्पॉसिबल। ऐसे में गोल्डी बराड़ को हमने देखा जब sidhumoosewala की हत्या हुई थी और भुप्पी राणा गैंग के बदमाशों ने या फिर भुप्पी राणा से रिलेटेड बदमाशों ने ये कस्में खाई थी, नीरज बवाना इंक्लूड है उसमें, कि sidhumoosewala के हत्यारों को दो दिन में खत्म कर देंगे। उसके बाद फिलीपींस में हमने देखा था दीपक नाम का एक बदमाश था जो बम्बीहा गैंग का था, उसे गोल्डी बराड़ ने वहां पर मरवा में एक बार फिर से अजय राणा नाम के बदमाश को गोल्डी बराड़ मरवा देता है। इससे कहीं ना कहीं इस बात में आ, देखा जाए कि गोल्डी बराड़ और लॉरेंस बिश्नोई गैंग सोशल मीडिया पर जो दावा करते हैं, जो बयानबाजियां करते हैं, जो जिम्मेदारी लेते हैं, उसे पूरा करने की उनके अंदर एक होड़ मची रहती है और उसे पूरा करने के बाद सोशल मीडिया पर फिर से आते हैं और कहते हैं देखो जी हमने ये कहा था और ये कर दिया। अब बड़ा सवाल उठता है कि भुप्पी राणा गैंग का बदमाश अजय राणा रूस जाता है, रूस में जाकर वो गोल्डी बराड़ की गैंग में शामिल होता है और वहां पर शामिल होने के बाद अब आप सोचिए कि वो गोल्डी बराड़ गैंग की एक एक बातें उसके विरोधी गैंग के बदमाशों तक पहुंचाता है और गोल्डी बराड़ का तो ये कहना है कि वो पुलिस की मुखबिरी कर रहा था। ऐसे में गोल्डी बराड़ एक बार फिर से चर्चाओं का विषय बना हुआ है और गोल्डी बराड़ को लेकर एक बार फिर से दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान यानी उत्तर भारत में एक बार फिर से चर्चा होने लगी है कि आखिर गोल्डी बराड़ गिरफ्तार होगा या कभी नहीं होगा गिरफ्तार। दूसरी तरफ हम देखें दोस्तों, गोल्डी बराड़ से जब लास्ट टाइम एक पत्रकार साहब ने उसका इंटरव्यू किया था फ़ोन पर, उसने कहा था कि जिस दिन उसे मालूम चलेगा कि मैं पकड़ा जाऊंगा या पकड़ा जा सकता हूं, उस दिन मैं अपने आप को ख़त्म कर लूंगा। तो कुछ ऐसी बातें गोल्डी बराड़ की तरफ से कही जाती हैं। लेकिन दोस्तों इसमें एक बात तो सच है कि गोल्डी बराड़ इन सब के बीच में एक के बाद एक कई इस तरह की वारदातें लगातार करवाता रहता है। फिलहाल इस हत्याकांड के बाद अभी तक भुप्पी राणा, नीरज बवाना या फिर हम देखें टिल्लू ताजपुरिया गैंग, मंजीत महाल गैंग, जो बम्बीहा गैंग, इन सब गैंगों की तरफ से कोई प्रतिक्रिया अभी सामने नहीं आई है। लेकिन हत्या तो हुई है और इस हत्याकांड के बाद गैंगवॉर की आशंकाएं भी जताई जा रही हैं। तो दोस्तों, गोल्डी बराड़ को लेकर आप क्या कहेंगे? क्या आपको लगता है कि गोल्डी बराड़ कभी जिंदा पकड़ा जा सकता है? क्या गोल्डी बराड़ को जिस तरह से गृह मंत्रालय ने आतंकवादी घोषित कर रखा है, क्या वो सच है या सही घोषित कर रखा है? गोल्डी बराड़ हमेशा कहता है कि मैं देशभक्त हूं, लेकिन उसके ऊपर पाकिस्तान के समर्थन का आरोप लगता रहता है। इन सब बातों में आ, कितनी सच्चाई है, इन सब बातों को लेकर आप क्या सोचते हैं? कई सारे लोग ऐसे गोल्डी बराड़ का यहाँ पर कमेंट बॉक्स में भी देखिएगा आप, कई सारे ऐसे लोग हैं जो गोल्डी बराड़ को जिंदाबाद के नारे भी लगाते हैं, गोल्डी बराड़ का समर्थन भी करते हैं। हालांकि ये कहाँ तक सही है, कितना कहाँ तक गलत है, इस बातों पे डिस्कस नहीं करते हैं। लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि गोल्डी बराड़ एक गैंगस्टर है और गैंगस्टर का समर्थन करना वाकई में गलत है। तो अपने विचार रखिएगा और भुप्पी राणा गैंग की तरफ से जो प्रतिक्रिया निकलकर सामने आएगी वो ज़रूर आपके पास रखेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार, जय हिंद।